हाँ तो नमस्कार प्यारे साथियों, स्वागत है आपको आपके अपने YouTube channel Raja Online Classes में। साथियों, मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग बहुत बढ़िया होंगे, घर पे होंगे, स्वस्थ होंगे और अभी-अभी आपने मैट्रिक बोर्ड परीक्षा कंप्लीट किया है। साथियों, मैं उम्मीद करता हूं कि आपका परीक्षा बहुत जबरदस्त गया होगा। जी हाँ, कुछ बच्चे का ये कहना था कि सर हमारा एग्जाम सही नहीं गया, लेकिन क्वेश्चन हालांकि हम भी देखें, गणित में प्रश्न थोड़ा हार्ड थे जरूर, लेकिन साइंस की अगर हम बात करें तो साइंस में बहुत ही आसान आसान क्वेश्चन दिया गया था। साथियों, फिर भी जो बच्चे अच्छे तरीके से तैयारी किए होंगे उनका तो रिजल्ट बहुत ही सुंदर आएगा, बहुत मस्त आएगा और आपका 10 साल का जो ये मेहनत था वो बेकार नहीं जाएगा साथियों, नहीं जाएगा। आपने जिस मकसद से आपने परीक्षा दिया वो आपका मकसद जरूर पूरा होने वाला है साथियों, जरूर पूरा होगा, मैं ऐसा आशा करता हूं। साथियों, बहुत जल्द ही रिजल्ट आ जाएगा। बिहार बोर्ड ने ऐसा अभी तक कोई डेट जारी नहीं किया है, लेकिन जल्द ही डेट जारी हो जाएगा और उसमें अच्छे तरीके से जो है बताया जाएगा किस दिन, किस समय और किस डेट को रिजल्ट घोषित किया जाएगा। इसकी चिंता आपको नहीं करनी है। अभी-अभी हम लोग एग्जाम से जो है फारिग हुए हैं, तो आप लोग अभी बैठे हैं, कुछ कर नहीं रहे होंगे, तो मेरा एडवाइस ये था कि आप अंग्रेजी की जो है क्लासेस करें, क्योंकि बिहार के अधिकतर बच्चों के अंदर थोड़ा सा, अ, जो है English में वीक होते हैं वो, है ना। गणित, साइंस ये सब तो ठीक ठाक रहता है, लेकिन जहाँ तक हमारा मानना है कि वो अंग्रेजी में थोड़ा वीक होते हैं। तो अंग्रेजी कमज़ोर अगर है आपके पास तो एक महीना आपके पास समय है, उस एक महीना में आप ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ने का प्रयास करें, अंग्रेजी को समझे, सम, पढ़ने, पढ़िए उसको। देखिए, अंग्रेजी कम होने के पीछे एक ही रीज़न है, बच्चे सोचते हैं कि हमको क्लास टेंथ में तो अंग्रेजी में अंग्रेजी का नंबर जुड़ता नहीं है और जिसके कारण हम अंग्रेजी में ध्यान नहीं देते हैं। और कुछ बच्चे सीबीएसई बोर्ड से होते हैं तो उनका अंग्रेजी तो ठीक-ठाक रहता है, और बाकी जो बिहार बोर्ड से तैयारी करते हैं, अपना हिंदी मीडियम से पढ़ते हैं, उनका थोड़ा अंग्रेजी जो है कमज़ोर रहता है। तो इस बात की चिंता आपको नहीं करनी कि मुझे अंग्रेजी नहीं आता है, बस आपको कुछ नहीं करना है। आपके अपने अड़ोस पड़ोस में जो ऑफलाइन कोचिंग चलाते होंगे वहाँ अगल बगल में देखिए कोई अंग्रेजी के टीचर हो अच्छे, तो उनकी यहाँ अंग्रेजी आप सीख सकते हैं, पढ़ सकते हैं। और, अ, English का पेपर आप खरीद लें, एक महीना पेपर आप कंटिन्यू ले लीजिए और उस पेपर को रीडिंग करने का प्रयास कीजिए, क्योंकि उसमें जो पेपर में जो लिखे होते टफ टफ वर्ड, उसको आपको पढ़ने का आदत हो जाएगा और फास्ट आप पढ़ सकते हैं। एक चीज़ तो मैंने यहाँ पर भी ऑब्जर्व किया है कि English पेपर पढ़ने से English में थोड़ा स्पीकिंग करने भी आ जाता है और अंग्रेजी, अ, लेटर को या अंग्रेजी वर्ड को हम अच्छे तरीके से कंप्लीट रूप से हम उच-, सही उच्चारण के साथ पढ़ पाते हैं। तो ये इंपॉर्टेंट यहाँ पर हो सकता है आपका पेपर। तो पेपर को आप लेकर पढ़ सकते हैं। और हम आपको ये गाइडलाइन कर सकते हैं कि अगर आपके पास आ, मतलब कि कोई और भी सुविधा हो बाहर जाने का, जहाँ पर आप जाकर तैयारी करना चाहते हो, तो अपने समय को खोइए नहीं। ये जो आपके पास समय नहीं, बहुमूल्य टाइम है। बहुत सारे बच्चे एग्जाम के बाद सोचते हैं कि हमारे पास तो अथाह समय है, हम कहीं घूमने निकल गए। ठीक है, घूमिए, ऐसा नहीं मैं कह रहा हूं कि मैं आप कि आप मतलब मत घूमिए, घूमिए, आप अपने रिलेटिव के यहाँ जाइए, आप जहाँ भी आपको जो पैलेस पसंद है वहाँ आप जाइए, घूम कर आइए, दस दिन का सात दिन का समय लेकर आप घूमिए। लेकिन ये नहीं कि मतलब पूरा समय जो है परीक्षा हम कंप्लीट किए और रिजल्ट आने आने तक हम घूम ही रहे हैं, तो ये थोड़ा सा गलत हो सकता है। यही समय आपका जो है अच्छा फ्यूचर निश्चित कर सकता है। ठीक है, इसी समय में लोग या तो बहुत अच्छे लेवल के बारे में सोच लेते हैं या बहुत निम्न लेवल के बारे में सोच लेते हैं, बच्चे आगे नहीं जा पाते हैं। ठीक है, ये हमारा एडवाइस था। तो आप अच्छे तरीके से जो है समय को बहुमूल्य मानते हुए और तैयारी कीजिएगा, ज़्यादा समय को व्यतीत नहीं कीजिएगा। मैं यही बातों के लिए आपके पास आया था कि आपका रिजल्ट बहुत बढ़िया आएगा, आप रिजल्ट की चिंता मत कीजिएगा, आपका रिजल्ट बहुत सुंदर आने वाला है। इस टेंशन में आप मत रहिएगा, अपनी तैयारी के बारे में सोचते रहिए कि हमारा आने वाला फ्यूचर, क्योंकि हमारा क्लास टेंथ ही हमारा जो है फ्यूचर नहीं है, फ्यूचर तो बहुत दूर है सर, इंतजार कर रहा है वो, जाना है मुझे, इंतजार कर रहा है, वहां तक जाना है। वहां तक जाने के लिए प्रथम सीढ़ी था क्लास टेंथ, जिस पर मैंने पहला कदम डाला सर। अभी इसके बाद और भी कदम डालना है आपको, डालना है। ऐसा नहीं कि बस मिल गया मंजिल, ये तो क्लास टेंथ है, अभी तो मुट्ठी भर जमीन अर्जे हैं आप, पूरा आसमान तो अभी बाकी है सर। इसीलिए आप अपने हिसाब से प्रयास करेंगे हमको कौन सा सब्जेक्ट लेना चाहिए। अगर हमको साइंस पढ़ने का अच्छा मन है, साइंस में मतलब मुझे रुचि है, गणित पढ़ना चाहते हैं, आप गणित से नाम लिखवाइएगा इंटर में। बायोलॉजी में इंटरेस्ट रखते हैं तो बायोलॉजी में नाम लिखवाइएगा। किसी के बहकावे में नहीं, मेरे पड़ोस के लड़के या मेरे मित्र, अरे भाई वो साइंस से पढ़ रहा है और मुझे तो साइंस और कमज़ोर था, मैट्रिक में भी मुझे ठीक ठाक नहीं लगा था और मतलब समझ समझ में नहीं आता था, तो मत लीजिएगा। आपका दिमाग क्या कह रहा है उसके अनुसार चलने का प्रयास कीजिए। आपके पड़ोसी क्या हैं, उनका माइंड अलग है, आपका दिमाग अलग है। तो इस आधार पर मत रहिएगा कि मेरा पड़ोसी लेगा जो सब्जेक्ट वही सब्जेक्ट मैं भी लूंगा, मैं भी सिलेक्ट करूंगा, ऐसा आपको नहीं सोचना है। ईमानदारी से आप अपने फ्यूचर के बारे में सोचिएगा। बहुत सारे कंपटीशन है, बहुत सारे कंपटीशन है, उसके लिए आपको अभी से ही मेहनत करना पड़ेगा। ऐसा नहीं क्लास टेंथ आप मैट्रिक का परीक्षा दे दिए हो गया, नहीं बाबा नहीं, ये आपका पहला कदम था जिसको आपने रखा है। छत तक जाने के लिए तो अभी बहुत सारे जो है कदम चलने हैं आपको।
बहुत सारे कदम चलने हैं, अभी तो एक स्टेप पूरा होगा। चलिए, मैं आशा करता हूं कि आप लोग अच्छे तरीके से घर पर होंगे, ईमानदारी पूर्वक, और परीक्षा से परीक्षा कंप्लीट करने के बाद आप अभी घूम रहे होंगे, अपने रिलेटिव के यहाँ घूम रहे होंगे। तो इस तरीके से आप 10 दिन 5 दिन घूम लीजिए इधर उधर, अच्छे तरीके से अच्छे प्लेस में जाकर घूम लीजिए, अच्छा जगह जहां आपका पसंदीदा जगह हो वहां पर घूम लीजिए। घूमने के बाद फिर अपने काम में लग जाइए, क्योंकि आपका फ्यूचर आपको इंतजार कर रहा है। आपका फ्यूचर आपके बारे में सोच रहा है। सर थोड़ा सा समय पीछे भी घूम कर देख लीजिएगा कि क्या मैं जो जा रहा हूं ये रास्ता सही जा रहा है या गलत जा रहा है। जी नहीं सर, हमेशा आपको सही रास्ता ही सिलेक्ट करके चलना है सर। बिल्कुल, बहुत शुरू शुरू में जो है बहुत सारे कष्ट होंगे आपको अगर सही रास्ता पर जाइएगा तो। फिर आने वाले जो अंतिम चरण होगा ना, वो आपका इंतजार करेगा, वो मंजिल, और मिलने के बाद फिर आपका जीवन सर इतना सुंदर हो जाएगा जिसकी कल्पना भी सर आप नहीं कर सकते। तो एजुकेशन में ये पावर है, इसलिए अपने समय को मत गवाइएगा। अपने इस बहुमूल्य टाइम को मूल्य समझते हुए अपना कर्तव्य को जरूर कीजिएगा। मिलेंगे आपके साथ एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।